Hey guys, स्वागत है आपका अपने channel smart support Rajat पे। सो गाइज, आज की इस वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाला हूं, जो कि इनवैलिड एक्टिविटी के कारण आपके adsense account disabled. 99% लोगों का कंफ्यूजन ये होता है कि मेरा चैनल पर कोई हैटर्स यदि जानबूझ के इनवैलिड एक्टिविटी कर देता है, मेरे चैनल की जो adsense account सीटीआर वो बढ़ जाएगी और मेरे चैनल पर इनवैलिड एक्टिविटी के कारण अपने चैनल सस्पेंड हो जाएगा, ऐसा लोगों का कहना है। लेकिन मैं आपसे कहता हूं ये कि आपके चैनल पर कोई भी हैटर्स चाहता है कि इनवैलिड एक्टिविटी करने के लिए, फिर भी आपके चैनल के adsense account कभी भी डिसेबल्ड नहीं होता है invalid activity के कारण। गाइस, मैं इस वीडियो में कंप्लीट आपको जानकारी देने वाला हूं, आप वीडियो को पहले से लेकर लास्ट तक जरूर देखना। जो भी मैं आपको यहाँ पर शेयर करने वाला हूँ अपने मन से नहीं बल्कि यूट्यूब के रूल्स और रेगुलेशन जो गाइडलाइंस है उसी को मद्देनज़र रखते हुए यहाँ पर मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। आपके चैनल पर कोई भी एड्रेस यदि जानबूझ के इनवैलिड एक्टिविटी करने की कोशिश करता है और आपके adsense account की सीटीआर हाई हो जाता है तो आपके adsense account disabled नहीं होगा। जब तक आप खुद अपने चैनल पर या जब तक आप अपने खुद आई अपने आईपी एड्रेस पर क्लिक नहीं करते हो अपने खुद की ऐड, तब तक आपके चैनल की adsense account कभी भी डिसेबल्ड नहीं होगा। जब आप खुद अपने चैनल पर जाके एड्स को क्लिक करते हो तब जाके यूट्यूब के जो adsense account की जो पॉलिसी है वो वायलेट करते हो आप, तब यूट्यूब आपके adsense account को डिसेबल कर देता है। और एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं, बहुत सारे लोगों का ये है, फॉर एग्जांपल यदि आपके घर में एक वाईफाई है, वाईफाई से आप कलेक्ट की कनेक्ट किया है अपने लैपटॉप को, वाईफाई से आप कनेक्ट किया है अपने कंप्यूटर को, वाईफाई से आप कनेक्ट किया है अपने मोबाइल को। फॉर एग्जांपल यदि आपने अपने मोबाइल यूज़ किया है, अपने यूज़ मोबाइल पर आप दूसरे जीमेल अकाउंट से आप लॉगिन है, साइन इन है, दूसरे चैनल पर साइन इन है, फिर भी आपके चैनल को वीडियोस देख रहे हो और आपके चैनल पर वीडियोस पे ऐड आ रही है, उसी ऐड पर आप सिंपली टैप करते हो, क्लिक करते हो, तब भी आपके चैनल पर इनवैलिड एक्टिविटी हो सकती है। या फिर आपके जो लैपटॉप में आपने वाईफाई कनेक्ट करके रखा है उसी लैपटॉप में और दूसरे जीमेल अकाउंट आपने लॉगिन करके रखा है, दूसरे जीमेल अकाउंट से भी आपके वीडियो देख रहे हो, उसी वीडियो के अंदर आपको ऐड आ रही है, उसी ऐड पर सिंपली क्लिक कर रहे हो, तो तब भी आपके इनवैलिड एक्टिविटी कहलाएगा। क्योंकि जो वाईफाई आपका है वो आईपी एड्रेस एक ही होता है, वाईफाई की जो आईपी एड्रेस है वो तीनों में एक ही में कनेक्ट हुआ है। यूट्यूब को ये लगता है कि आप जानबूझ के एडसेंस की रेवेन्यू बढ़ाने के लिए ऐड पर क्लिक कर रहे हो, तो इसीलिए यूट्यूब के adsense account को डिसेबल्ड किया जाता है। तो आपके मन में कंफ्यूजन दूर हो गया होगा कि आपके कोई हैटर्स हो वो जानबूझ के आपके चैनल आपके वीडियोस पर ज़बरदस्ती क्लिक कर रहे हैं, तो फिर भी आपको कोई भी invalid activity नहीं होगा आपके चैनल पर और ना ही आपके चैनल के adsense account disabled होगा। और एक बात आपको बता दूं, यदि कोई हेटर्स ज़बरदस्ती आपके एड्स पर आ रही है, आपके रेवेन्यू बढ़ जाती है, आपके सीटीआर बढ़ जाती है और जब मंथ के एंड हो जाती है तो जब एडसेंस की जो अकाउंट आती है मेन बैलेंस में शो करने लगेगा, तो उस टाइम पर ज़्यादातर नए यूट्यूबर्स का क्या होता है, एड्स की जो रेवेन्यू है वो कट जाती है। किस लिए कट जाती है कि लोगों का जो हेटर्स लोग हैं जो invalid activity करते हैं उसी के लिए रेवेन्यू बढ़ गया था, उसी बढ़ा हुआ रेवेन्यू फिर कट कर दिया गया यूट्यूब के तरफ से। यानी कि यूट्यूब ने जो invalid activity करके जो अपने हेटर्स किया था उसी रेवेन्यू बढ़ गया था, उसी रेवेन्यू को आपके adsense account से कट कर दिया गया। इसीलिए नए नए यूट्यूबर्स का ज़्यादा रेवेन्यू कट होता है क्योंकि लोगों के हेटर्स बढ़ते हैं, आपके वीडियोस पर ज़्यादा व्यूज़ नहीं आता है। तो कोई भी ऐसा हेटर्स एक दो मिल गया तो आपके चैनल पर invalid activity करते हैं, आपका सीटीआर बढ़ा देते हैं, आपका रेवेन्यू बढ़ा देते हैं और आखिर में मंथ के एंड में जो रेवेन्यू बढ़ा हुआ था वो कट हो जाता है यूट्यूब के तरफ से। यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर दूँ कि कोई भी हेटर्स यदि जानबूझ के आपके ऐड पर क्लिक करता है तो फिर भी आपके adsense account disabled नहीं होगा जब तक आप अपने खुद अपने आईपी एड्रेस या अपने जब तक आपके एरिया की लोकेशन से बार बार क्लिक कर रहे हो तो यूट्यूब के adsense account आपको ट्रैक करेगा कौन से आईपी एड्रेस से कौन सी लोकेशन से आपको ज़्यादा मात्रा में ऐड मिल रही है, वो लोकेशन ट्रैक करके आपको adsense account disable करता है। तो गाइस उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा देना, जिससे यूट्यूब की तरफ से हमारी वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। तो फिर मिलेंगे ऐसे ही मज़ेदार और हेल्पफुल वीडियो के साथ। Good bye.